वार्सॉफ गाइज वेलकम टो फ्लिप बिप में हॉप का दोस्त चिनमय सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को भी एंड तक देखिए हो क्योंकि मैं हमेशा ऐसे कुछ अच्छे वीडियो लेकर आता रहता हूँ और इस त्री मिनिट्स टेक के आज के एपिसोड में आप सभी का स्वागत हैं तो अब सभी आजकल एक 4G phone यूज करते हैं 4G network भी यूज करते हैं और जब भी आपने एक 4G network या फिर 4G phone यूज कर रहे हैं अब आपने देखा होगा कि आपके phone में उपर लिखकर आता है LTE या फिर VOLTE तो क्या होता है इन दोनों का difference तो LTE का simple मतलब है 4G network और VOLTE का मतलब होता है voice over 4G यानि कि आपके जो calling हो रहे हैं आपके phone पर वो 4G network पर हो रही है और जहाँ पर सिर्फ LTE network लिखकर रहाता है वहाँ पर आपके जो calling हो रही है वो 3G, 2G network पर हो रही है तो जो VOLTE जो होता है वो आपके phone में support होना चाहिए और आपका जो network operator होता है वो भी आपको support देना चाहिए So इसलिए VOLTE जहाँ पर आपकी 4G calling है और एक normal LTE मतलब जहाँ पर आपको internet तो 4G की मिल रही है मगर calling है वो 2G या फिर 3G सो हो रही है जैसे कि आपने देखोंगे जब Jio launch हुआ था तो बहुत सारे phones में आपको एक application डाउनलर करना परता था जिसके बाद आप उस phone से calling कर पाते थे क्योंकि वो phones VOLTE को support नहीं कर रहे थे और Jio join वो सिर्फ 4G network पर ही काम करता है इसलिए आपको VOLTE होने की जरूरत है आपके phone में ताकि आप 4G calling कर पा है तो देखा जाता है 4G network मतलब VOLTE की बहुत सारे फाइदे भी है advantages जैसे कि आपको एक अच्छी quality की audio quality मिलती है एक HD call, voice call आपको करनने को मिलती है और खास करके एक feature यह भी है कि आप calling करते वक्त अपना internet भी यूज़ कर सकते है जैसे कि आप अपने phone से किसी को call कर रहे है उसी वक्त आप simultaneously अपने phone पे internet भी यूज़ कर सकते है इसका reason यह है कि यह दो जो दोनों चीज़े है आप simultaneously एक ही network कर रहे है यहापे नो कोई switch है मतलब ना 3G ना 2G ना 4G सिर्फ एक ही network जो है 4G और 4G की speed अच्छी होने के वाज़ा से आपको दोनों मतलब दोनों चीज़े मतलब calling हो या फिर internet हो आप अच्छी तरह से यूज़ कर पाते है यह खास feature होता है इसका इसके कुछ disadvantages भी है मगन rarely आपको देखने को मिलेंगे है जैसे कि आपको जहापे आप किसी remote area में गए हो आप आपको 4G की अच्छी range नहीं हो तो आपको आप एक conjunction देखने को मिल सकता है जैसे कि आपको एक lag भी देखने को मिल सकता है मतलब आप बात कीजिए दो सिकंड के बाद आपकी जो बात हो सामने बारे तक पहुँछे जैसे कि आपने रेखे है वाट्सप कॉलिंग में तो यह कुछ रेरली आपको देखने को मिल सकते है मगर फिलाल तो फोर्ज की रेंज भी हमें बहुत अच्छी मिल रही है स्पीड है अच्छी मिल रही है डाटा प्लान भी अच्छा है जियो की मेर बारी से सो ओवेसली यह कुछ अच्छी सीसे फोर्जे के बारे में एक कुछ डिस अडवांटिज जैस भी है मगर अब तो इंतजार है 5G का मतलब 5G क्या क्या लेकर आता है यह देखने में ज़्यादा इंटरस्ट होगा मगर फिलाल इस वीडियो में ते इतना ही I hope आपको LT और VOLT का फरक समझ में आया होगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाए नमस्ते और हाँ प्लीज सब्स्राइब करते जाना क्योंकि 5G से पहले हमें 1,000,000,000 सब्सक्राइबर्स जो कुप्रिट करने हैं So, बाए